हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Geography के फर्स्ट ईयर के बीए फर्स्ट ईयर के पेपर वन के Exam Scheme और उसको सिलेबस को समझेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं हम Exam Scheme को कि कौन-कौन से पेपर हमें, अ, बीए फर्स्ट ईयर में Geography में पढ़ने हैं। तो हमारे भूगोल विषय में, अ, तीन पेपर हैं, जिसमें से दो पेपर आपके थ्योरी पेपर हैं और एक आपका प्रैक्टिकल है। जो थ्योरी पेपर है वो आपके 75 मार्क्स ईच हैं, प्रत्येक पेपर 75 नंबर का होगा, 75 मार्क्स का होगा, ठीक है। तो 150 नंबर की आपकी थ्योरी हो गई और 50 नंबर के आपके होंगे प्रैक्टिकल एग्जाम। जो जो दो थ्योरी पेपर हैं वो पहला पेपर है आपका Physical Geography या भौतिक भूगोल का, और जो दूसरा पेपर होगा वो आपका होगा Geography of environment या पर्यावरण भूगोल या एनवायरमेंटल Geography का। तो एग्ज़ाम में क्वेश्चंस कितने अटेम्प्ट करने हैं, कैसे क्वेश्चंस आएँगे, उसको भी हम एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं। तो भौतिक भूगोल जो है आपका Physical Geography जो है 75 नंबर का पेपर होगा। इसका जो ड्यूरेशन है वो 3 घंटे का होगा, 3 आवर्स का होगा, ठीक है। आपका जो सिलेबस है वो 5 यूनिट्स में डिवाइड किया गया है। पूरे एग्जाम के सिलेबस को 5 इकाइयों में बांटा गया है। तो उन इकाइयों से क्वेश्चंस आते हैं आपके। और एग्ज़ाम का जो पेपर है उसमें 3 सेक्शन होते हैं, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। तो जो सेक्शन ए के क्वेश्चंस होते हैं उसमें आपको 10 क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। प्रत्येक इकाई से आपको 2 क्वेश्चन मिलेंगे, टोटल आपको 10 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। साथ ही सारे क्वेश्चंस करने कंपलसरी हैं। पहला क्वेश्चंस में जितने भी आपको ऑप्शंस मिलेंगे 10, वो 10 के 10 करने हैं। ये शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस हैं, इनके, अ, लघु उत्तरात्मक क्वेश्चंस हैं ये, और लगभग 20 शब्दों में आपको इनके उत्तर देने होते हैं। तो पहले सेक्शन से आपको कितने क्वेश्चन करने पड़ेंगे, टोटल 10 क्वेश्चन करने पड़ेंगे। प्रत्येक इकाई से आपको दो-दो क्वेश्चन करने हैं। तो ये हो गया आपका 10 नंबर का सेक्शन। सेक्शन ए कंपलसरी है, करना ही करना है आपको, अनिवार्य प्रश्न है ये, और ये 10 नंबर के हो गए। सेक्शन बी है, इसमें आपको 10 क्वेश्चन मिलेंगे, प्रत्येक इकाई से 2 क्वेश्चन, ठीक है, जिसमें से आपको 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। और उन 5 क्वेश्चनों में कंडीशन क्या होगी कि आपको प्रत्येक इकाई से जो 2 क्वेश्चन मिले हैं उनमें से कोई एक अटेम्प्ट करना होगा, ठीक है। और ये क्वेश्चन आपका होता है 7 नंबर का। तो टोटल आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पड़ेंगे 10 में से 5, प्रत्येक इकाई में से एक लेते हुए। तो कितने नंबर का सेक्शन हो गया ये, टोटल 35 मार्क्स का सेक्शन हो गया। 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, एक क्वेश्चन 7 नंबर का है, तो seven into five thirty five marks के।
ये जो क्वेश्चंस है आपके, इनके उत्तर आपको प्रत्येक प्रश्न का उत्तर आपको ढाई सौ शब्दों में टू फिफ्टी वर्ड्स में देना है, ठीक है। और जो तीसरा सेक्शन है वो लास्ट सेक्शन है, इसमें आपको चार क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। उस क्वेश्चंस में सब डिवीज़न भी हो सकते हैं, एक बड़ा क्वेश्चन में छोटे क्वेश्चंस तीन चार पार्ट में या दो पार्ट में हो सकते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है आपको, इन चार क्वेश्चंस में से आपको कोई भी दो क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। लेकिन प्रत्येक यूनिट से अल, मतलब जो आप दो क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे करेंगे वो दो अलग दो अलग अलग यूनिट से होने चाहिए। तो और ये क्वेश्चन आपका एक क्वेश्चन होता है पंद्रह नंबर का, तो पंद्रह नंबर के दो क्वेश्चन हो गए। तो टोटल आपको ये कितने नंबर के क्वेश्चन अटेम्प्ट कर, कितने नंबर का सेक्शन हो गया ये सेक्शन सी हो गया आपका थर्टी मार्क्स का। तो टोटल पेपर आपका हो गया थ्योरी का थर्ट सेवेंटी फाइव मार्क्स का। अब फिर से एक बार देख लीजिए, जो सेक्शन ए है इसमें आपको दस क्वेश्चन करने हैं, शॉर्ट आंसर क्वेश्चन हैं, ये दस ही नंबर के हैं, प्रत्येक क्वेश्चन आपका एक नंबर का होगा। बी में से आपको, बी सेक्शन में आपको दस क्वेश्चन मिलेंगे, उनमें से आपको पाँच अटैम्प्ट करने हैं और एक क्वेश्चन है सात नंबर का, तो ये हो गया थर्टी फाइव मार्क्स का। और जो सी सेक्शन है उसमें से आपको चार क्वेश्चन मिलेंगे, उनमें से आपको कोई दो अटैम्प्ट करने हैं और प्रत्येक क्वेश्चन आपका है पंद्रह नंबर का, तो ये हो गया थर्टी मार्क्स का। तो इन टोटल आपका जो थ्योरी पेपर हो गया thirty, thirty five and ten marks का, तो टोटल हो गया आपका सेवेंटी फाइव मार्क्स का। इसमें से आपको मार्क्स मिलेंगे। तो ये तो हो गया इसका Exam Scheme. अब देखते हैं भौतिक भूगोल का सिलेबस क्या है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि भौतिक भूगोल का सिलेबस है उसको पांच यूनिट्स में इन्होंने या पांच इकाइयों में इन्होंने बांटा हुआ है। पांच इकाइयाँ कौन-कौन सी है उनको एक बार देख लेते हैं। पहली जो इकाई है ये आपकी है भू आकृति विज्ञान या जियोमॉर्फोलॉजी की। इसमें आपके कौन-कौन से टॉपिक्स हैं। पहला टॉपिक है सौरमंडल एवं पृथ्वी की उत्पत्ति के सिद्धांत। तो हमें शॉर्ट में पढ़ना है सौरमंडल या सोलर सिस्टम क्या होता है और पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे हुई। तो पृथ्वी की उत्पत्ति के बहुत से सिद्धांत हैं, उन सिद्धांतों में हमें जो पढ़ने हैं हमारे सिलेबस में जो है वो है इमैनुअल कांट का सिद्धांत, जेम्स जीन्स की परिकल्पना और एक है ओटो स्मिड की परिकल्पना। तो हमें देखना है कांट, जेम्स जीन्स और ओटो स्मिड, केवल ये तीन सिद्धांत पढ़ने हैं हमें। इसके बाद में जो दूसरा टॉपिक है इसमें वो है पृथ्वी की आंतरिक संरचना और उसका संगठन। पृथ्वी के बारे में पढ़ेंगे कि जो पृथ्वी है बनी है उसकी कितनी लेयर्स हैं, तीन लेयर हैं आपकी सियाल, सीमा, निफे, उनको डिटेल में पढ़ेंगे। हमें कैसे पता लगता है कि कौन सी लेयर की डेप्थ कितनी है, कितनी गहराई तक वो है, कौन से पदार्थों से मिलकर बनी है, उसका संगठन भी हमें डिटेल में पढ़ना है। तो पृथ्वी की आंतरिक संरचना को देखेंगे, उसके संगठन को देखेंगे। उसके बाद में नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है आपका वेगनर का महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत, वेगनर का कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी जो आया था, क्या सिद्धांत है, उसकी क्या आलोचनाएँ हैं, ठीक है, सिद्धांत की क्या परिकल्पनाएँ हैं, ये सिद्धांत किन किन बातों को या किन अजम्पशंस को मानता है, तो ये सब हम अच्छे से पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे इसको। अगला टॉपिक है इसमें प्लेट विवर्तनिकी, प्लेट टेक्टोनिक्स या प्लेट विवर्तनिकी। ये सिद्धांत को भी हम अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे। वैसे ही इसकी भी आलोचनाएँ देखेंगे कि इसमें क्या कमियां थी, ये सिद्धांत क्यों आया। इसके बाद में नेक्स्ट टॉपिक है हमारा आइसोस्टेसी या समस्थिति, ठीक है। आइसोस्टेटिक इक्विलिब्रियम क्या होता है, समस्थापन क्या होता है, वो पढ़ेंगे। इसमें दो सिद्धांत पढ़ने हैं हमें, एक पढ़ना है प्राट का और दूसरा पढ़ना है एरी का। तो एरी के विचार पढ़ेंगे और इसमें प्राट के विचार पढ़ेंगे और दोनों को हम कंपेयर करेंगे कि दोनों में क्या अंतर है, क्या समानता है। इसके बाद में पर्वत निर्माण कैसे हुआ, पर्वत निर्माण के सिद्धांत हमने पढ़ने, उसमें तीन हमारे सिलेबस में है, एक जोली का दिया हुआ है, एक कोबर का है और तीसरा आर्थर होम्स का है। तो इकाई एक में हम ये सब टॉपिक्स पे डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट आपकी सेकंड यूनिट, सेकंड यूनिट है वो भी आपका जियोमॉर्फोलॉजी से रिलेटेड है। उसमें सबसे पहला जो टॉपिक है वो है आपका शैल या रॉक्स। तो चट्टान पढ़नी है, चट्टान कितने प्रकार की होती है, तीनों प्रकारों में क्या, तीनों प्रकार क्या क्या हैं, कौन से प्रमुख उनके उदाहरण हैं, ये देखेंगे। इसके बाद में हम इसमें देखेंगे शैल चक्र, रॉक साइकिल या चट्टान चक्र। नेक्स्ट टॉपिक है इसमें अनाच्छादन या डेनुडेशन। डेनुडेशन में आपके तीन चीज़ें सम्मिलित होती हैं, अपरदन, डिपोजिशन और मास वेस्टिंग। तो ये देखेंगे हम। साथ ही इसमें देखेंगे मृदा निर्माण, सॉइल कैसे बनती है, मृदा निर्माण के लिए कौन-कौन से कारक उत्तरदायी होते हैं, ठीक है। अनाच्छादन कैसे मृदा निर्माण को बढ़ाता है, तो मृदा निर्माण का प्रक्रम प्रक्रम देखेंगे, मृदा निर्माण के कारक देखेंगे। नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट इसमें जो टॉपिक है वो आपका भूसंचलन, पटल विरूपण, उसमें हम देखेंगे भ्रंश और वलन, भ्रंश कैसे बनता है और फोल्ड या वलन कैसे बनता है। फोल्ड और फोल्डिंग, फोल्टिंग और फोल्डिंग दोनों हम देखेंगे इसमें। वलन के कितने प्रकार होते हैं उसको भी हम शॉर्ट में देखेंगे। दो इंपॉर्टेंट टॉपिक इसमें जो है वो है, एक है भूकंप और दूसरा है ज्वालामुखी क्रिया, अर्थक्वेक, और दूसरा है वोल्केनिक एक्टिविटीज़। तो इनको, इनका प्रक्रम हम देखेंगे, भूकंप क्यों आते हैं, ठीक है, भूकंप के मापन का तरीका क्या है, रिक्टर स्केल क्या होता है, मर्केली स्केल क्या होता है।
और इसके इसके साथ ही हम देखेंगे ज्वालामुखी क्रिया। तो ज्वालामुखी क्रिया में ज्वालामुखी क्यों बनते हैं, ज्वालामुखी की संरचना देखेंगे, ठीक है। साथ ही विश्व के प्रमुख ज्वालामुखी क्षेत्र कौन कौन से हैं वो देखेंगे इसमें। ज्वालामुखी द्वारा निर्मित आंतरिक और बाह्य जो स्थलाकृतियाँ हैं उनको हम थोड़ा सा शॉर्ट में सेक्शन सॉरी यूनिट टू में हम डिस्कस करेंगे। अब तीसरी जो इकाई है वो है आपकी, इस इस इकाई में भी आपका जियोमॉर्फोलॉजी है, भूआकृति विज्ञान ही है। इसमें हम जो सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो है आपका अपरदन चक्र, इरोजन साइकिल। उसमें हमें देखना है डब्ल्यू एम डेविस और वॉल्टर पैंक का, विलियम मॉरिस डेविस और जो वॉल्टर पैंक हैं, इन दोनों का जो अपरदन चक्र है उसको हमें कंपेयर करना है, इनको हमें डिटेल से पढ़ना है। इसके बाद में ये जो आप पांच टॉपिक देख रहे हैं ये हैं अपरदन के कारक। अपरदन के कारक इनको बोलते हैं एजेंट्स ऑफ इरोजन। इसमें है आपका पहला नदी, उसके बाद में है ग्राउंड वाटर या भूमिगत जल, फिर है आपका हिमानीकृत हिमानी या ग्लेशियर, फिर है पवन और लास्ट है आपका सागरीय लहरें। तो ये जो पांच एलिमेंट्स हैं, पांच एजेंट्स हैं, इनको बोलते हैं एजेंट्स ऑफ इरोजन। तो इन पांचों के द्वारा जो विभिन्न प्रकार की स्थलाकृतियाँ निर्मित होती हैं उनको हम विस्तार से देखेंगे, ठीक है। उनके अपरदन से निर्मित स्थलाकृतियाँ और उनके निक्षेपण से निर्मित स्थलाकृतियों को हम डिटेल से देखेंगे। तो इसमें नदी, भूमिगत जल, ग्लेशियर, पवन और सागरीय जल, इनके द्वारा किए गए कार्यों से जो निर्मित टोपोग्रा स्थलाकृतियाँ आपकी बनती हैं, लैंडफॉर्म्स जो आपके बनते हैं, उनको हम पढ़ेंगे। तो ये तीन इकाइयाँ जो हैं ये हैं आपकी भू आकृति विज्ञान से संबंधित। नेक्स्ट जो इकाई है वो है आपकी इकाई चार जो है वो है आपकी क्लाइमेटोलॉजी या जलवायु विज्ञान से संबंधित। तो इस इकाई में सबसे पहला जो टॉपिक आता है वो आता है वायुमंडल का संगठन और उसका स्तरीकरण। वायुमंडल की प्रमुख लेयर्स या प्रमुख परतें कौन-कौन सी हैं और वो जो स्तरीकरण है, कौन सी जो लेयर है उसका संगठन क्या है, वो हम इसमें पढ़ेंगे। नेक्स्ट टॉपिक है इंसोलेशन और हीट बजट, अर्थात सूर्यातप और ऊष्मा बजट।
ठीक है, इसको देखेंगे। उसके बाद में देखेंगे तापमान, तापमान क्या होता है, तापमान को मेजर कैसे करते हैं, ठीक है। तापमान का वायुदाब पर क्या प्रभाव पड़ता है, वायु घनत्व पर तापमान का क्या प्रभाव पड़ता है, विश्व के प्रमुख ताप पेटियाँ कौन सी हैं, इस, इसमें हमें पढ़ना है इसको। उसके बाद में एयर प्रेशर और विंड्स, पवनें। तापमान में भिन्नता होगी तो वायुदाब में भी परिवर्तन होगा, और वायुदाब में परिवर्तन की वजह से, वायुदाब में भिन्नता होने की वजह से, डिफरेंसेस होने की वजह से पवन चलेंगी, हवा चलेगी, ठीक है। तो उस विंड्स के बारे में हमें पढ़ना है। प्रमुख पवन पेटियाँ कौन-कौन सी हैं, विंड की डायरेक्शन किससे डिसाइड होती है, कोरियोलिस फोर्स क्या होता है, वो हमें पढ़ना है पवनों में। तो इसमें हम देखेंगे कि कैसे वायुदाब और तापमान किसी स्थान पर पवन की दिशा, गति को प्रभावित करता है। इसके बाद में नेक्स्ट टॉपिक होगा हमारा जेट स्ट्रीम। जेट स्ट्रीम क्या होता है, क्यों निर्मित होते हैं, जेट स्ट्रीम का जो साइकिल है वो कैसे बनता है, वो अब जेट स्ट्रीम में पढ़ेंगे। उसके बाद में दो इंपॉर्टेंट टॉपिक आते हैं आपके, वायु राशियाँ और वाताग्र। तो वायु राशियाँ, एयर मासेस क्या होती हैं, उनके क्या करेक्टर्स होते हैं, है ना, उनका एक सामान्य वर्गीकरण देखेंगे हम। फिर वाताग्र या फ्रंट्स, फ्रंट्स क्या होते हैं, फ्रंट निर्माण या फ्रंटोजेनेसिस की विधि क्या होती है, और फ्रंट का, फ्रंट का फ्रंटोलाइसिस क्या होता है, वो कैसे बनता है, फ्रंट्स के प्रकार क्या होते हैं, ठीक है, तो वो हम पढ़ेंगे इस सेक्शन में। इसके बाद में एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है, वो है चक्रवात या साइक्लोन्स। चक्रवात की सामान्य परिभाषा देखेंगे, चक्रवात के कुछ करेक्टर्स देखेंगे, और चक्रवातों के दो प्रकार हैं, एक है उष्णकटिबंधीय या ट्रॉपिकल साइक्लोन्स या उष्णकटिबंधीय चक्रवात, और दूसरा है एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन या जिनको टेम्परेट साइक्लोन भी बोलते हैं, शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात भी बोलते हैं। उनको हम, अ, उनको हम डिटेल से देखेंगे कि कौन-कौन से क्षेत्रों में उत्पन्न होते हैं और इन दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं। तो उष्णकटिबंधीय चक्रवात और शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात में अंतर को हम, अ, इस इकाई में समझेंगे। लास्ट जो इसमें टॉपिक है वो है जलवायु वर्गीकरण। तो जलवायु का एक सामान्य वर्गीकरण देखेंगे हम। इसके अलावा हम कोपेन और थानथवेट को भी इसमें, थानवेट को भी इसमें पढ़ेंगे। तो इकाई चार है, ये है आपकी पूरा किससे संबंधित, ये है आपकी जलवायु विज्ञान से संबंधित या क्लाइमेटोलॉजी से संबंधित, ठीक है। आपकी जो अंतिम इकाई है यूनिट पाँच, वो आपकी है महासागरीय विज्ञान या ओशनोग्राफी से रिलेटेड। महासागरीय विज्ञान या ओशनोग्राफी से रिलेटेड। तो इसमें हमें क्या-क्या पढ़ना है, इसमें हमें पढ़ना है महासागरीय नितल के उच्चावच, ठीक है, जो ओशन बॉटम रिलीफ्स हैं, महासागर में किस प्रकार के उच्चावच पाए जाते हैं, उन, उनमें क्या कोई एक प्रतिरूप है, समान प्रतिरूप है, वो हम देखना है, ठीक है। इसमें हम पढ़ेंगे हिप्सोमेट्रिक कर्व, उसको बोलते हैं उच्चता मितीय वर्क वक्र या हिप्सोमेट्रिक कर्व, तो वो क्या होता है वो हम देखेंगे इसमें। इसमें नेक्स्ट टॉपिक जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो है जो महासागरीय जल होता है उसका तापमान और उसकी लवणता वो किस प्रकार से पूरे महासागर में वितरित है उसको हम पढ़ेंगे। इसमें हम देखेंगे कि महासागरीय तापमान और जो लवणता है उसका जो वितरण है वो क्षैतिज और लंबवत वो किस प्रकार का है उसको हमें इसमें पढ़ना है। नेक्स्ट है ओशनिक करंट्स, समुद्री धाराएं। साथ ही इसमें हम पढ़ेंगे ज्वार भाटे के बारे में, टाइड्स के बारे में। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है ओशन डिपॉजिट्स या महासागरीय निक्षेप। महासागरीय निक्षेप, निक्षेपों का जो विश्व वितरण है, महासागरों में कहाँ कहाँ पे कौन कौन से प्रकार के निक्षेप पाए जाते हैं उनको हमें पढ़ना है। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक इस सेक्शन का है प्रवाल भित्तियाँ, कोरल रीफ्स। कोरल रीफ होती क्या हैं, कैसे बनती हैं और इनकी उत्पत्ति से संबंधित सिद्धांत में हमें दो सिद्धांत पढ़ने हैं। एक है मरे का सिद्धांत और दूसरा है डेली का सिद्धांत। तो इसके आधार पर हम देखेंगे कि ये कैसे कैसे बताते हैं कि जो कोरल रीफ्स हैं या प्रवाल भित्तियाँ हैं वो आपकी कैसे निर्मित होती हैं। साथ ही में इस टॉपिक में हम एडिशनली पढ़ेंगे कि प्रवाल विरंजन या जो कोरल रीफ ब्लीचिंग है वो क्यों होती है, उसके क्या कारण है और उस अभी वर्तमान में उससे रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो क्यों आ रही हैं। तो ये पांच यूनिट्स हैं, ये सिलेबस है। इसमें हिंदी के लिए बुक्स आप देख सकते हो, सविंद्र सिंह की भौतिक भूगोल के नाम से आती है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे कि पेपर टू का जो सिलेबस है एनवायरमेंटल Geography वो क्या है। तो आज के लिए इतना ही, thank you.